हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है DOL starter control wiring connection and motor stop start and trip indicator connection किस तरह किया जाता है, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। जैसा हम जानते हैं जो DOL starter होता है उसे हम लेस देन 5 एचपी की motor को रन करने के लिए यूज़ करते हैं। एवं indicator हम इसलिए कनेक्ट करते हैं ताकि हमें पता चलता रहे, यदि स्टॉप रहेगी तो हमारा indicator stop indicator glow होगा और हमें पता चलता रहेगा हमारा स्टार्टर अभी स्टॉप है। स्टार्ट यदि indicator ग्लो होता है तो हमें पता चलता रहेगा कि हमारी motor भी स्टार्ट कंडीशन में है, और यदि trip indicator ग्लो होता है तो हमें पता चलता रहेगा हमारी जो motor है वह ट्रिप हो गई है। तो चलिए इनकी कंट्रोल WIRING किस तरह की जाती है आज के वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सीखने वाले हैं, तो आप वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए। सबसे पहले इसके लिए कौन कौन से कंपोनेंट्स के रिक्वायरमेंट होने वाली है तो हम समझ लेते हैं। सबसे पहले इसके लिए हमें एक control MCB, two pole control MCB की रिक्वायरमेंट होगी, एक कॉन्टेक्टर की रिक्वायरमेंट होगी, इसके अलावा एक ओवरलोड रिले ताकि हमारी motor ओवरलोड पर ट्रिप हो सके। इसके अलावा 220 वोल्ट के तीन indicator हम यूज़ करने वाले हैं। आप डिसाइड कर लीजिए आपको स्टॉप किसको करना है, स्टार्ट किसे बनाना है और ट्रिप किसे बनाना है। इसके अलावा दो पुश बटन हम यूज़ करने वाले हैं, एक स्टार्ट एनओ पुश बटन और एक स्टॉप एनसी पुश बटन। चलिए कंट्रोल WIRING में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हमारा फेज़ आएगा वह आएगा कंट्रोल एमसीबी में, तो हमने फेज़ कनेक्ट कर दिया, यह न्यूट्रल कनेक्ट कर दिया। न्यूट्रल के लिए हम जनरली येलो वायर यूज़ कर रहे हैं। सबसे पहले हम न्यूट्रल की WIRING कर लेते हैं। तो न्यूट्रल हमें कहाँ कहाँ देना होगा सबसे पहले ये डिसाइड कर लेते हैं। देखिए न्यूट्रल हमें इस कॉन्टेक्टर में कनेक्ट करना है क्योंकि 220 वोल्ट का है, एवं ये तीनों indicator देखें तो 220 वोल्ट के हैं, तो सभी जगह हमें न्यूट्रल कनेक्ट करना है। तो हम सबसे पहले न्यूट्रल एमसीबी से लेते हैं और इसे ले जाकर हम कॉन्टेक्टर की कोयल A1 में कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद हमारे को हमें जस्ट indicator में देना है, तो पहले indicator में यहाँ पे कनेक्ट किया, यहाँ से एक लूपिंग लेके दूसरे indicator में हमने न्यूट्रल कनेक्ट किया और यहीं से तीसरे indicator में हमने न्यूट्रल कनेक्ट कर दिया है। दैट मीन्स हमारे न्यूट्रल की WIRING कंप्लीट हो गई है। चलिए पहले हम DOL starter की कंट्रोल WIRING समझ लेते हैं, उसके बाद stop start and trip indicator connection की WIRING किस तरह की जाएगी समझेंगे स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले हम समझ लेते हैं DOL starter किस तरह बनाया जाता है। तो काफ़ी सिंपल है, जस्ट हम एक फेज़ वायर कनेक्ट करेंगे और जस्ट हम इसे ले जाके ओवरलोड रिले का ये nc point है, ये nc point होता है और ये no point है। तो नॉर्मली हम सबसे पहले जो कंट्रोल WIRING स्टार्ट करते हैं वो ओवरलोड रिले के nc point से स्टार्ट करते हैं, ताकि हमारी motor ओवरलोड होने पे ट्रिप हो। ट्रिप होने की कंडीशन में यहाँ से सप्लाई कट जाएगी और हमारा स्टार्टर पूरी तरह सेफ रहेगा और motor जो चल रही है वह भी सेफ रहेगी। इसलिए हम सबसे पहले ओवरलोड रिले के nc point में कनेक्ट करते हैं। यहाँ से फेज़ निकलेगा और यह जाएगा हमारा nc पुश बटन के इनपुट में। nc पुश बटन के इनपुट से सप्लाई निकलेगी और यह जाएगी हमारा जो NO पुश बटन है, एनओ पुश बटन के इनकमिंग में, ठीक है। अभी तक हमने कुछ नहीं किया, जस्ट सिंपल WIRING की है। अब जैसे ही हम इस start push button NO push button को प्रेस करेंगे, यहाँ से एक सप्लाई निकलेगी और यह जाके हमारे कॉन्टेक्टर की ए टू को ऑपरेट करेगी। देखिए ए वन में हमने न्यूट्रल डायरेक्ट कनेक्ट किया था, ए टू में हमारा फेज आ रहा है इस एनओ पुश बटन को प्रेस करने के बाद, तो हमारा कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा। बट ऑपरेट कितनी देर के लिए होगा? जितनी देर हम इस एनओ पुश बटन को प्रेस करेंगे। अब इसे परमानेंट ऑपरेट करने के लिए हमें इसमें होल्डिंग सप्लाई देना होगी। तो होल्डिंग जिस तरह हम हर स्टार्टर में देते हैं उस तरह हम पहले होल्डिंग कनेक्ट कर देते हैं, ताकि हम एक बार इसे प्रेस करें तो हमारा स्टार्टर परमानेंट होल्ड हो जाए। तो होल्डिंग के लिए हम क्या करते हैं, नॉर्मली हम यहाँ से एक लूपिंग यहाँ पर कनेक्ट करते हैं एनओ में, और ऐसी जगह से जहाँ पे कंटिन्यू सप्लाई आ रही है, तो कंटिन्यू सप्लाई यहाँ पे आ रही है और यहाँ पे आ रही है, तो हम यहाँ से कोई भी एक लूपिंग कनेक्ट कर देते हैं। नॉर्मली हम एनसी के पहले से नहीं लेते हैं, यदि एनसी के पहले से हम लेंगे तो हमारा स्टार्टर स्टॉप नहीं होगा, तो एनसी के बाद से ही लेना है और एनओ के पहले से लेना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। तो सबसे पहले हम होल्डिंग के लिए क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर लेंगे और इसे इस एनओ में कनेक्ट कर देते हैं। चलिए हम इसे अभी एनओ में कनेक्ट कर देते हैं। देखिए हमारे एनओ में सप्लाई आ चुकी है। अब क्या होगा, यहाँ से हम डायरेक्ट एक सप्लाई लेंगे और इसे ले जाकर हम इस एनओ में डाल देंगे। अब क्या होगा, जैसे ही हम इस एनओ पुश बटन को प्रेस करेंगे हमारे कॉन्टेक्टर की कॉइल में सप्लाई आएगी, कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा। ऑपरेट होने की कंडीशन में यहाँ से एनओ में सप्लाई आएगी और यहाँ से चूंकि कंटिन्यू सप्लाई आ रही थी तो ये एनओ एनसी बन जाएगा और यहाँ पर कंटिन्यू सप्लाई आती रहेगी और हमारा कॉन्टेक्टर जो है वो परमानेंट होल्ड हो जाएगा। काफ़ी सिंपल है, जस्ट ये अभी हमने होल्डिंग कनेक्ट की है। अब हम यह समझ लेते हैं कि start stop and trip indicator का connection किस तरह किया जाता है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी समझने वाली बात है। नॉर्मली हमारे पास कॉन्टेक्टर में सिर्फ एक एनसी टर्मिनल बचा है, बट हमें स्टार्ट स्टॉप दो indicator के लिए एक एनसी और एक एनओ की ज़रूरत है। तो हम इसके लिए क्या करने वाले हैं, हमें एक एड ऑन ब्लॉक कनेक्ट करना होगा, क्योंकि यदि हमारे पास एक एनओ और एक एनसी बचता तो हम इसी में connection कर लेते, बट यहाँ पर हम देख सकते हैं ओनली एक एनसी टर्मिनल बचा है। तो यहाँ पर हम एक एड ऑन ब्लॉक कनेक्ट कर लेते हैं। देखिए एड ऑन ब्लॉक कनेक्ट कर लिया। इस एड ऑन ब्लॉक में ये एनओ पॉइंट है और ये एनओ पॉइंट है, दो एनओ पॉइंट है और दो nc point है, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले तो ऐसी जगह से हमें indicator के लिए ऐसी जगह से सप्लाई लेना है जहाँ पे कंटिन्यू सप्लाई आ रही है। तो हम ये ओवरलोड रिले के nc point से भी ले सकते हैं, यहाँ से भी ले सकते हैं और एन सी, एनओ के इनपुट से भी ले सकते हैं। बट चूँकि यहाँ पे कंटिन्यू हमारे पास होल्डिंग सप्लाई आ रही है तो यहीं से हम एक वायर एनसी में ले जाते हैं एड ऑन ब्लॉक के और एक एनओ में ले जाते हैं, ठीक है। अभी हमने कुछ नहीं किया है, जस्ट जो होल्डिंग की सप्लाई थी उसे हम दो जगह ले चुके हैं। अब हम सबसे पहले स्टॉप indicator की WIRING समझ लेते हैं। स्टॉप indicator की WIRING किस तरह की जाएगी। देखिए जब हमारा कॉन्टैक्टर स्टॉप कंडीशन में रहेगा तो यहाँ से जो एनसी है, एनसी से कंटिन्यू सप्लाई निकलेगी। कब निकलेगी? जब ये हमारा कॉन्टैक्टर स्टॉप में रहेगा तब एनसी से कंटिन्यू सप्लाई निकलती रहेगी। तो हम एक वायर एनसी से कनेक्ट करेंगे और उसे ले जाके हम स्टॉप जो का जो indicator है उसे कनेक्ट कर देंगे। अब होगा क्या, जब हमारा जो कॉन्टेक्टर स्टॉप कंडीशन में रहेगा तो एनसी से सप्लाई कंटिन्यू निकलेगी और स्टॉप indicator को ग्लो करती रहेगी। अब जब हमारा स्टार्टर स्टॉप रहेगा तो स्टॉप indicator ग्लो होगा। अब यदि हम हमारे स्टार्टर को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करने की कंडीशन में क्या होगा, जैसे ही हम स्टार्ट करते हैं तो एनओ क्या बनेगा, एनसी बनेगा और यहाँ से सप्लाई निकलेगी। यहाँ से एनओ से सप्लाई निकलने की कंडीशन में यह जाके हमारे स्टार्ट indicator को ग्लो करेगी। देखिए एनसी एनओ एनसी बना तो यहाँ से सप्लाई निकली और ये एनसी एनओ बन जाएगा तो यहाँ से सप्लाई कट जाएगी, तो हमारा स्टॉप indicator स्टॉप हो जाएगा और स्टार्ट indicator ग्लो हो जाएगा। तो हमने अभी स्टार्ट एंड स्टॉप indicator का connection कर लिया है। अब हम समझ लेते हैं trip indicator का connection किस तरह किया जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए हमारे पास क्या है, एक ओवरलोड रिले है। ओवरलोड रिले को हम इसीलिए कनेक्ट करते हैं कि हमारी motor को ट्रिप करवा सके। आप देख सकते हैं इस ओवरलोड रिले में ये NO point है, तो हमें NO point को यूज़ करना है। अब NO point ये कब चलेगा, ये नॉर्मली आप इसे प्रेस करेंगे तो नहीं चलेगा। जब हमारा ओवरलोड रिले ट्रिप होगा तब ये NO NC बनेगा। नॉर्मल कंडीशन में आप इसे प्रेस करेंगे तो ये नहीं ऑपरेट होगा। तो हम क्या करेंगे, जब ट्रिप होगा तभी ये NO NC बनेगा। तो हम क्या करेंगे, इस यहाँ पे एक लूपिंग ले जाके NO में कनेक्ट कर देंगे और NO के आउटपुट से एक सप्लाई ले जाकर trip indicator में कनेक्ट कर देंगे। जब भी हमारा ओवरलोड रिले ट्रिप होगा तो यहाँ से NO से NC होकर ये हमारा trip indicator ग्लो होगा और हमारा तीनों indicator का connection हो जाएगा। सो I hope आपको ये connection समझ में आया हो। DOL starter में होल्डिंग किस तरह दी, किस तरह CONTROL WIRING की, किस तरह स्टार्ट स्टॉप trip indicator का connection किया। इसके अलावा भी यदि कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर पूछिए, हम पूरी कोशिश करेंगे इसका आपका जवाब देने की। सो आज के लिए इतना ही।